Hi everyone, welcome to Pooja Luthra YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ यानी sugar ki bimari को जड़ से ख़त्म करने वाले एक शक्तिशाली और रामबाण नुस्खे के बारे में। दोस्तों, शुगर यानी डायबिटीज़ एक बहुत ही ख़तरनाक रोग है और ये ख़तरनाक तो है ही, साथ ही साथ दूसरी कई बीमारियों को भी जन्म देता है और हमारे देश में डायबिटीज़ के रोगियों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है और मानवता के लिए ये रोग एक नासूर सा बनता जा रहा है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि जब दुनिया में मेडिकल रिसोर्सेज नहीं थे तो लोग ऐसी गंभीर बीमारियों से कैसे बचकर रहते थे? तो आज मैं आपको बुजुर्गों और वैद्यों के द्वारा बताए गए एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताने जा रही हूँ जो ना तो महंगा है बल्कि एकदम सटीक है और डायबिटीज़ की बीमारी को दूर करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। दोस्तों, अक्सर शुगर से परेशान लोग एलोपैथी दवाइयों पर हज़ारों रुपए खर्च कर देते हैं, लेकिन फिर भी आराम नहीं मिलता है और साइड इफ़ेक्ट्स अलग होते हैं। तो ये जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं उससे आपका शुगर लेवल तो तीव्र गति से घटेगा ही, बल्कि आपकी कमज़ोरी भी ये नुस्खा दूर करेगा। वेल, ये नुस्खा है इंद्रजौ का। इंद्रजौ एक बहुत ही आसानी से मिलने वाली जड़ी बूटी है। ये किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर आपको मिल जाएगी। इसको हिंदी में इंद्रजौ बोलते हैं और गुजराती में इसको कुटज भी बोला जाता है। तो ये दो नाम इसके बहुत फेमस हैं, कुटज या फिर इंद्रजौ, या कई जगह पर इसे कड़वा इंद्रजौ भी कहा जाता है। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 250 ग्राम इंद्रजौ, 250 ग्राम बादाम गिरी और 250 ग्राम भुने हुए चने। ये तीनों चीज़ें आपको इक्वल क्वांटिटी में ले लेनी है। फिर इन तीनों चीज़ों को आप मिक्सी में इकट्ठे ग्राइंड कर लीजिए और इनका पाउडर बनाकर एक कांच के जार में भरकर रख दीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ इसको कंज्यूम कैसे करना है। वेल, इसका सेवन दिन में आपको एक बार ही करना है। दोपहर को खाना खाने के बाद एक चम्मच पाउडर सादे पानी के साथ आपको इसे लेना है। 15 से 20 दिन में ही आपका शुगर लेवल कंट्रोल में आने लगेगा और थोड़े दिनों में ही आपकी डायबिटीज़ या sugar ki bimari जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो आप भी बनाइए ये देसी रामबाण नुस्खा sugar ki bimari को जड़ से ख़त्म करने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन पर हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने फ्रेंड्स के साथ आप इस वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself. Bye.